नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों इस समय हम हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स यानी कि CAPF में निकली वैकेंसीज के बारे में। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो वैकेंसीज हैं वो BSF, CISF, ITBP, SSB, CRPF, ठीक है, इन जो ये जो फोर्सेस हैं इनमें ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। दूसरी बात दोस्तों ये है कि ये जो वैकेंसीज हैं वो मेल और फीमेल दोनों के लिए ही हैं। और तीसरी बात ये है दोस्तों, इम्पोर्टेंट बात, कि आप ऑल इंडिया के रहने वाले हैं, मतलब पूरी इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों कि CAPF ने जो वैकेंसीज निकलने वाली थी उनके लिए फाइनली आज अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है उसका NOTIFICATION। और ये जो वैकेंसीज हैं वो ऑल इंडिया वैकेंसीज होंगी, मेल और फीमेल इसमें दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं इसी वीडियो इसी भर्ती के बारे में डिटेल में। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप देखेंगे central armed police force examination 2020। यहाँ से जाके आप अपना जो है वो ऑफिशियल NOTIFICATION के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑफिशियल NOTIFICATION दोस्तों मैंने पहले ही डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं। 18 अगस्त 2020 से आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद में इस भर्ती की जो लास्ट डेट होगी दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन की, वो होगी 7 सितंबर 2020। नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपसे कि किस फोर्स में कितनी वैकेंसीज निकली हुई हैं। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है दोस्तों। तो आप यहाँ पर देखेंगे BSF में दोस्तों यहाँ पर 78 पोस्ट हैं, CRPF में 13 पोस्ट हैं, CISF में 69 पोस्ट हैं, ITBP में 27 और SSB में 22। तो कुल मिला के दोस्तों 209 पोस्ट हैं इन सभी फोर्सेस में जिनके लिए ये भर्ती निकली हुई है। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट होगी वो 18 से 25 साल होगी। और ये दोस्तों आप 2 नंबर पे देख सकते हैं आपके एग्जामिनेशन सेंटर हैं। ठीक है, तो आपका जो एग्जाम होगा जो कि 20 दिसंबर 2020 के लिए होना है, आपका जो एग्जाम है दोस्तों वो इन सेंटर्स पे होगा। तो ये सेंटर्स आप आराम से पढ़ लीजिएगा। इसकी जो ऑफिशियल NOTIFICATION है इसको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका लिंक, वहाँ से जाके आप इसके लिए डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हम नीचे स्क्रॉल करके अगर आएंगे तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों आपसे।
आपके फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि पीईटी के बारे में। तो आपका जो दोस्तों पीईटी होगा वो इस प्रकार होगा, मेल के लिए और फीमेल के लिए अलग अलग यहाँ पर दोस्तों दिया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों आपका 100 मीटर की रेस होगी, जो कि आपके लिए मेल के लिए 16 सेकंड मिलेंगे और फीमेल के लिए इस रेस को पास करने के लिए 18 सेकंड दिए जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट होगा आपका 800 मीटर रेस होगी, मेल के लिए इसको 3 मिनट 45 सेकंड और फीमेल के लिए 4 मिनट 45 सेकंड का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आपकी लॉन्ग जंप होगी, लॉन्ग जंप के लिए आपका 3.5 मीटर होगी आपकी लॉन्ग जंप, इसके लिए आपको 3 चांस दिए जाएंगे। और फीमेल के लिए लॉन्ग जंप होगी दोस्तों 3 मीटर, इनके लिए भी 3 चांस दिए जाएंगे। उसके बाद में शॉर्ट पुट होगा दोस्तों जो कि 7.26 केजी का होगा और ये केवल मेल के लिए एप्लीकेबल होगा, फीमेल के लिए शॉर्ट पुट की कोई भी ज़रूरत नहीं होगी। तो मेल कैंडिडेट्स जो होंगे उनके लिए शॉर्ट पुट 7.26 केजी का 4.5 मीटर तक थ्रो करना होगा। तो ये है दोस्तों इसका फिजिकल। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं इसकी आपकी हाइट, वेट, चेस्ट इसके बारे में, जो आपका शारीरिक मापदंड जिसको बोलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों physical and medical standard for the candidates, ठीक है, ये आपका फिजिकल और मेडिकल स्टैंडर्ड हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे तो फिजिकल स्टैंडर्ड जो है दोस्तों वो हाइट होगी मैन के लिए, मतलब मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट यहाँ पर मांगी जा रही है दोस्तों 165 सेंटीमीटर और वुमेन के लिए मांगी जा रही है हाइट यहाँ पर 157 सेंटीमीटर। चेस्ट मैन का होगा दोस्तों 81 सेंटीमीटर, वुमेन के लिए नॉट एप्लीकेबल है। उसके बाद में जो आपका चेस्ट होगा उसको आपको 5 सेंटीमीटर मिनिमम एक्सपेंशन करना होगा, मतलब उसमें सांस भर के फुलाना होगा 5 सेंटीमीटर मिनिमम। और आपकी जो वेट है दोस्तों वो मेल के लिए 50 केजी और फीमेल के लिए 46 केजी यहाँ पे मांगा जा रहा है। उसके बाद में दोस्तों आपका आई साइट जो है वो डिस्टेंट विजन आपका सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, ठीक है। ये आपका मेडिकल के बारे में दिया गया है, इसको आप ध्यान से पढ़ लें। और आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो 18 से 25 साल है। अभी एज लिमिट के लिए मैं आपको लेके चलूँगा यहाँ पे इस नोटिफिकेशन के फर्स्ट में। आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपकी जो एज लिमिट है यहाँ पे दी गई है।
ये है आपकी एज लिमिट, ठीक है। एज लिमिट दोस्तों आपकी क्या होगी, यहाँ पे 20 साल से 25 साल तक आपकी एज होनी चाहिए और आपकी जो एज काउंट की जाएगी वो एक अगस्त दो हज़ार सॉरी एक दो अगस्त दो, दो अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से लेकर एक अगस्त 2000 तक अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। मतलब 2 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से और 1 अगस्त 2020 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में जो अपर एज लिमिट है वो as per government rule S C, S T और ओबीसी के लिए दी जाएगी। अभी दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन की। तो एलिजिबिलिटी कंडीशन जो है आपका देख लीजिए दोस्तों, nationality, no person who is not a citizen of India shall accept with the consent of the central provided that nothing contained in the rules shall, मतलब इसको हम अगर हिंदी में आपको बताएं कि ये जो भर्ती है वो इंडिया से बाहर जैसे कि भर्ती होती है भूटान और नेपाल की, उनके लिए ये भर्ती बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप सिटीजन ऑफ इंडिया हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर both male and female candidates are eligible for appointment for the post of assistant commandant. तो ये जो वैकेंसीज हैं दोस्तों वो असिस्टेंट कमांडेंट की निकली हुई हैं, जो कि CISF, BSF, ITBP, SSB और CRPF में वैकेंसीज निकली हुई हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको और भी ज़्यादा अच्छी तरह से बताने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल देने वाला हूं। तो मोटा मोटा दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपकी जो एप्लीकेशन फीस होगी जनरल और ओबीसी के लिए दो सौ रुपये होगी और एससी, एसटी और सब फीमेल के लिए यहाँ पे नील होगी। एप्लीकेशन 18 अगस्त 2020 से स्टार्ट हो चुकी हैं, 7 सितंबर 2020 तक चलेंगे दोस्तों। उसके बाद मैं आपके पोस्ट के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूं कि ये BSF, CRPF, CISF, ITBP और SSB में वैकेंसीज हैं। आपकी एज लिमिट होगी दोस्तों 20 से 25 साल, काउंट की जाएगी 1 अगस्त 2020 के लिए। उसके बाद में आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो bachelor degree, bachelor degree, degree in any stream in any recognise, मतलब आपके पास में जो है दोस्तों बैचलर डिग्री डिग्री होना चाहिए, मतलब आप मिनिमम ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। ये आपको हाइट के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, फिजिकल के बारे में आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और डाउनलोड सिलेबस का लिंक दिया गया है। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आके डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।